तो मेरे पास एक बच्चे का कमेंट आता है कि मुझसे तीनों सब्जेक्ट अच्छे से नहीं हो रहे। कौन से सब्जेक्ट? फिजिक्स, chemistry और मैथ। मैंने तीनों को लेकर के कंप्लीट Video बनाई। सबसे पहले थी फिजिक्स वाली Video, सेकंड है मेरी chemistry वाली Video. फिजिक्स के अंदर आपकी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स था, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज बना रहा हूँ chemistry को लेकर के, अब इसके बाद आएगी मैथ्स और बायो को लेकर के भी आ जाएगी जो बच्चे बायो के हैं। बट chemistry के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट वाला पार्ट है आपका Organic Chemistry का, उसको लेकर के मैं बहुत इंपॉर्टेंट मटेरियल दे रहा हूँ। मेरी बात को समझोगे तो जीत जाओगे अपनी chemistry के अंदर, अगर नहीं समझोगे ना मटेरियल ले पाओगे ना कुछ कर पाओगे और हार जाओगे, मुझे मत बोलना फिर, ठीक है। तो प्रॉमिस करो, फॉलो करोगे ना, ठीक है। तो स्टार्ट करेंगे सबसे पहले chemistry से। Chemistry आपकी डिवाइड है दो पार्ट के अंदर। पहला आपका पांच ऑर्गेनिक चैप्टर्स और उसके बाद आपके बचे हुए में इनऑर्गेनिक और फिजिकल chemistry डिवाइड है। तो सबसे पहले शुरुआत करें Organic Chemistry से। तो ऑर्गेनिक के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि सबसे पहला पीडीएफ होगा मेरे नीचे डिस्क्रिप्शन में, ऑर्गेनिक roadmap दे रहा हूँ, वो अमन भैया का है, ठीक है, लेकिन आपको बता रहा हूँ आपको नहीं मिलेगा अभी। तो वो roadmap आपको उसके अंदर कंप्लीट सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। उस roadmap को कंप्लीट करने में मुश्किल से बता रहा हूँ चार से पाँच घंटे का टाइम लगेगा। उसके बाद एक नेम reaction की आपको पीडीएफ मिल जाएगी, उसके अंदर भी आपकी सारी की सारी कंप्लीट चीज़ें लिखी हुई हैं। ये दोनों ही पीडीएफ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जिसको तुम कंप्लीट कर सकते हो चार से पाँच घंटों में गारंटी के साथ। अब इसके बाद इस सिलेबस को देख लेना एक बार, मेरी सिलेबस को लेकर के एक Video है, उसका भी लिंक मैं आपको शायद डिस्क्रिप्शन में दे दूं, नहीं मिलेगा तो जा करके मेरे चैनल पे चेक कर लेना, क्योंकि बिना सिलेबस को देखे आप इन दो को नहीं समझ पाओगे, क्योंकि इन दो के अंदर वो भी चीज़ें हैं जो आपके सिलेबस के अंदर इंक्लूड थी, क्योंकि थोड़ा सा पुराना पीडीएफ है बट मेरे पास पड़ा हुआ था, मैंने कहा कि यार ये तो इंपॉर्टेंट वाली चीज़ें दे देनी चाहिए, ठीक है। तो मैं आपको वो दोनों पीडीएफ दे रहा हूँ, साथ में सिलेबस को देख लेना, तुम फोड़ दोगे, फोड़ दोगे डेफिनेटली कह रहा हूँ, इतना तुम्हारे लिए Organic Chemistry का कंप्लीट होता है। बट Organic Chemistry आप समझनी कैसे है, क्योंकि याद मैं देखो मैंने बता दिया वो, अब तुम उससे तो काम चलेगा नहीं, अब तुम्हें याद भी करना है क्योंकि सिलेबस भी कंप्लीट करना है। तो सबसे पहला reaction याद नहीं होती है तो लेक्चर्स को देखो। लेक्चर्स कहाँ से मिलेंगे? मैं ट्यूशन छोड़ने को हाईली रिकमेंड करता हूँ, क्योंकि अभी के टाइम पे अगर तुम ट्यूशन लेते हो महीने का तुम्हारा बहुत पैसा जाता है। आप काफ़ी बंदे कहेंगे भाई सुनो, पीडब्ल्यू का जो कोर्स है सुनना ध्यान से, क्योंकि आज मैं कंप्लीट बताता हूँ मैं क्यों रिकमेंड करता हूँ। पीडब्ल्यू के कोर्स में तुम्हें एक कोर्स के अंदर previous year question, assertion reason वाले क्वेश्चन, एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन और जो अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन आपके निकल करके आए वो सब कुछ कराए जाएंगे। डीपीपी, नोट्स, लेक्चर्स और जो चीज़ तुम जब बैठ करके देखना चाहो लाइव रिकॉर्डेड फॉर्म में तुम्हें मिल जाते हैं लेक्चर्स। Parishram 2.0 का बाय कर सकते हो, 1.0 फ्री मिलेगा। इतना सब कुछ बाहर मार्केट में नहीं मिलता भाई, चाहे तुम ऑनलाइन भी पढ़ रहे हो वहाँ पर भी नहीं मिलेगा, इसलिए मैं तुम्हें रिकमेंड करता हूँ। अगर तुम बाय करना चाहते हो Pravesh batch, उसके साथ Parishram 1.0 2.0 फ्री, जो कि सीयूईटी का सेपरेट बैच है। नीचे डिस्क्रिप्शन में दोनों का लिंक है, जा करके बाय कर सकते हो। TOU150 लिख देना, तुम्हें यहाँ पे डेढ़ सौ रुपये का और discount मिल जाएगा, यानी कि कोर्स आपका 1850 का है। अब इसके बाद नोट्स, नोट्स के लिए मैं तुम्हें यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कहूँगा, खुद से बनाओ।
तुम्हें नोट्स चाहे इस लेक्चर्स में चाहे इनके कोर्स में मिल जाए, बट खुद से लिखना इंपॉर्टेंट है। ये जो चीज़ तुम्हें करा रहे होंगे, जो तुम नोट्स लिखोगे ना, तुम्हें सबसे ज़्यादा काम आएंगे तुम्हारे पेपर के टाइम पे। लिखवा के दे रहा हूँ, अगर तुम नोट्स नहीं तैयार कर रहे तुम रोज आओगे, सच्चाई से कह रहा हूँ, रोज आओगे तुम्हारे पेपर के टाइम पे। तो सबसे इंपॉर्टेंट है नोट्स को तैयार करो। नोट्स को तैयार कर लिया भाई जीत जाओगे। फिर से कह रहा हूँ, अपने हैंड रिटन नोट्स को तैयार करो। अब नहीं बताऊंगा उसके अंदर हिंदी भाषा का यूज़ करना है, कैसे कैसे करना है, सब तुम्हें पता है। इसके बाद रिवाइज और रिएक्शन। रिएक्शन को आपको रिवाइज करते रहना, क्योंकि ऑर्गेनिक के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट है रिएक्शन भूल जाती हैं। तुम डेली बेसिस पे जैसे ही तुम्हारा एक चैप्टर कंप्लीट होता है, जो जो रिएक्शन तुम कंप्लीट करते जा रहे हो उसको रिवाइज करो, उसको अगले दिन रिवाइज करो और रिवाइज करके याद भी करो। कुछ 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 रिवाइज करने वाली, कुछ कुछ समझने वाली है, उसको डेली फॉर्म में नहीं लाओगे तो नहीं रिवाइज कर सकते, नहीं समझ सकते। तो सबसे इंपॉर्टेंट है रिवाइज करना। अब इसके बाद फिजिकल chemistry. फिजिकल chemistry की बात करूँ तो फार्मूला शीट एक अच्छी सी तैयार कर लो, नहीं होती है नीचे मुझे लिख करके बताओ, नहीं तो इस लेक्चर कोर्स को बाय करोगे उसके अंदर कंप्लीट आपको दी जाएगी, कोई टेंशन की बात नहीं। फिर तो फार्मूला शीट तुम्हें मिल जाएगी, कोई टेंशन नहीं है तुम्हें। फार्मूला शीट अपने पास रखो फिजिकल chemistry के अंदर, एज it is तुम्हारा फिजिक्स वाली strategy जो है वो लगेगी। इसके बाद लेक्चर्स मैंने तुम्हें बता दिया, चाहो तो यहाँ पे पी डब्ल्यू से सबसे बेस्ट है, वरना अगर तुम कहीं से भी ले रहे हो, ऑनलाइन ले रहे हो कहीं से, तो वहाँ से लेक्चर्स को सबसे पहले ध्यान से देखो क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट है। उसके बाद एन सी ई आर टी के तुम्हारे जो इंटेक्स्ट क्वेश्चन है, तुम्हारे एग्जाम्पल हैं, तुम्हारे एक्सरसाइज हैं, इन तीनों को करो, एक एक क्वेश्चन को करो, क्योंकि अभी तुम्हारे पास टाइम है। बेशक बीत चुका, मिड टर्म पे ध्यान मत दो, अब मिड टर्म आ रहा है उसमें कम मार्क्स आ रहे हैं, अब उस पर ध्यान मत दो। अब तुम्हारा मेन फोकस रखो एनुअल पे, और एनुअल से पहले जो प्री बोर्ड कंडक्ट होगा उस पर ध्यान रखो। तो अब तुम एक एक इंटेक्स्ट के क्वेश्चन, एग्जाम्पल के क्वेश्चन और एक्सरसाइज के क्वेश्चन को करो, कौन से इंपॉर्टेंट है, मैंने सब कुछ डाल रखा है, तुम्हें प्लेलिस्ट आएगी, वहाँ पे लिंक होगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट आपके सब चीज़ को मैंने टिक करा रखा है, जा करके देख सकते हो। इसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको मैं तुम्हें हाईली रिकमेंड करूँगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को करो, किसी किताब को बाय कर रखा है वहाँ से करो, नहीं तो तुम लेक्चर्स देखोगे तो वहाँ कराए जाएंगे, बट किताब इसके कंडीशन में काफ़ी बेटर भी रहती है। किताबों से देख के तुम अपना कभी प्रैक्टिस कर सकते हो, बार बार Video खोलने की ज़रूरत जो है वो नहीं पड़ती है। तो Video भी ठीक है और एक किताब को भी बाय कर सकते हो कोई सी भी, ठीक है, मैं बता दूंगा आपको जब भी। इनऑर्गेनिक chemistry, अब इसके अंदर आपका पी ब्लॉक सबसे इंपॉर्टेंट है जो कि हट चुका है। अब ये आपका एज इट इज़ ईजी हो चुका है, सीधी बात कहूँगा ईजी हो चुका है, पहले जितना हार्ड जो है वो नहीं रहा। तो अब पहले जितना हार्ड नहीं रहा तो आपको क्या करना है, थोड़ा रटने पे ज़्यादा ध्यान देना है, क्योंकि इसके अंदर अगर तुम यहाँ पे सोचो कि रटने पे ध्यान देना है, सिंपल बात है। रटना मतलब कि एज इट इज़ कि आपको ग्राफ को याद करना पड़ेगा, कुछ कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि आपकी इंपॉर्टेंट है उनको याद करना पड़ेगा। तो इनऑर्गेनिक chemistry के अंदर थोड़ा सा आपको याद करने वाला ज़्यादा काम है, तो इसको कर लेना इस तरीके से। मैं गारंटी के साथ कर रहा हूँ, तुम फोड़ की नहीं फाड़ करके आओगे अपनी chemistry में, और जो जो चीज़ें मैंने तुम्हें इस Video के अंदर कही उनको फॉलो करोगे तो, तो तुम लेजेंड बन ही जाओगे, ऑटोमेटिक है। तो यहाँ पे इस Video का एंड करता हूँ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप यहाँ।